नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Daily Chhattisgarh Current Affairs series में। आज हम 11 सितंबर के करेंट अफेयर्स के बारे में चर्चा करेंगे। PDF आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी और इसी तरह की करंट अफेयर वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें हमारे इस यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, पिछले दो दिनों से छत्तीसगढ करेंट अफेयर की वीडियो नहीं आई थी, तो उसके पहले हमने जो भी पढ़ा था उस वीडियो का हम रिवीजन करेंगे और आज की इस करंट अफेयर की वीडियो में हम पिछले दो दिनों में जो भी करंट अफेयर छूटे थे उसको भी हम कवर करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। छत्तीसगढ के श्रीमंत झा ने world para arm wrestling championship 2023 में कौन सा पदक जीता है? कांस्य पदक जीता है। छत्तीसगढ में किसे वन बल प्रमुख नियुक्त किया गया है? श्री वी श्रीनिवास राव को नियुक्त किया गया है। राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने छत्तीसगढ से किसे राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार सम्मानित किया है? डॉक्टर ब्रिजेश पांडे को सम्मानित किया है। कृष्ण कुंज योजना छत्तीसगढ राज्य के कितने नगरीय निकायों में संचालित है? एक सौ उनहत्तर नगरीय निकायों में संचालित है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने मुख्यमंत्री स्कूल जतन योजना के तहत कितने स्कूलों का जीर्णोद्धार पश्चात लोकार्पण किया है? सात हजार छह सौ अट्ठासी स्कूलों का लोकार्पण किया है। छत्तीसगढ पर्यटन नीति 2020 को कितने वर्षों के लिए लागू किया गया है? पांच वर्षों के लिए लागू किया गया है। भारत की पहली सोलर सिटी कौन सी है? सांची मध्य प्रदेश है। भारत के पहले यूपीआई एटीएम को किस पेमेंट सर्विसेज द्वारा लॉन्च किया गया है? हिटाची पेमेंट सर्विसेज द्वारा लॉन्च किया गया है। भारत की अध्यक्षता में होने वाले जी ट्वेंटी समिट 2023 में कितने देशों को गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया है? नौ देशों को गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया है। पिछले वीडियो का क्विज क्वेश्चन है कि हाल ही में चर्चित कोरबा जिले में कहां लिथियम भंडार होने की पुष्टि हुई है? राहा और रामकछार में लिथियम होने की पुष्टि हुई है। तो चलिए आज के पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। तेईसवीं राज्य स्तरीय शालेय खेल प्रतियोगिता में कौन सा संभाग ओवरऑल चैंपियन बना है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी Raipur संभाग ओवरऑल चैंपियन बना है। राज्य स्तरीय शालेय क्रीड़ा प्रतियोगिता के अंतिम परिणाम में हैंडबॉल चौदह वर्ष बालक में Raipur संभाग विजेता व Bilaspur संभाग उपविजेता रहा तथा Durg संभाग तृतीय स्थान पर प्राप्त किया है। इस प्रकार ओवरऑल चैंपियन Raipur संभाग बना है। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने छत्तीसगढ के उपार्जन अनुमान के अनुसार परिणामी चावल की छियासी दशमलव पांच लाख टन मात्रा को घटाकर कितना कर दिया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी इकसठ लाख टन कर दिया है। केंद्र सरकार ने छत्तीसगढ के उपार्जन अनुमान के अनुसार परिणामी चावल की छियासी दशमलव पांच लाख टन मात्रा को घटाकर इकसठ लाख टन कर दिया है। साथ ही नए जूट बारदानों की आपूर्ति मात्रा को भी कम करते हुए तीन दशमलव छप्पन लाख गठान के स्थान पर दो दशमलव पैंतालीस लाख गठान कर दिया है। छत्तीसगढ सरकार द्वारा इस वर्ष किसानों से एक सौ पच्चीस से एक सौ तीस लाख टन धान उपार्जन का अनुमान है। प्रथम अग्रिम अनुमान के आधार पर राज्य में बोए गए धान के रकबे 36 लाख हेक्टेयर में एक सौ छत्तीस दशमलव पांच लाख टन धान उत्पादन का अनुमान लगाया गया है।
ध्यान रखिएगा दोस्तों, गवर्नमेंट से जो भी इंफॉर्मेशन 9 सितंबर को आई है उसमें 125 लाख टन धान उपार्जन का अनुमान बताया गया है, पर 7 तारीख के इंफॉर्मेशन में, 7 तारीख के न्यूज में 125 से 130 लाख टन धान उपार्जन का अनुमान बताया गया है। ये गवर्नमेंट द्वारा ये इंफॉर्मेशन दी गई है, ठीक है। तो आप इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, लेकिन ऑप्शन में आपको एग्जाम में जब भी पूछे तो आप 125 लाख टन ही लिए लीजिएगा, क्योंकि मैक्सिमम हर इंफॉर्मेशन में 125 लाख टन धान का उपार्जन अनुमान गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया है। अगला प्रश्न है, बिहान मिशन के अंतर्गत डिजिटल फाइनेंस के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाली कितनी बीसी सखियों को सम्मानित किया जाएगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, 15 बीसी सखियों को सम्मानित किया जाएगा। छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन बिहान के अंतर्गत डिजिटल फाइनेंस के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाली बीसी सखियों को सम्मानित किया जाएगा। राज्य के ग्रामीण इलाकों में वित्तीय सेवाएं प्रदान करने, सर्वाधिक आय अर्जित करने एवं वित्तीय लेन देन में उत्कृष्ट कार्य करने वाली 15 बीसी सखियों को पुरस्कृत किया जाएगा। स्व सहायता समूहों में डिजिटल लेन देन को भी प्रोत्साहित करने वाले बैंकों द्वारा शुरू की गई दोहरी प्रमाणीकरण की प्रक्रिया में उत्कृष्ट कार्य करने वाले बैंकर्स को भी सम्मानित किया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, किस मिशन के अंतर्गत बीसी सखियों को सम्मानित किया जा रहा है? छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन या बिहान मिशन के अंतर्गत इनको सम्मानित किया जा रहा है और 15 बीसी सखियों को पुरस्कृत किया गया है बिहान मिशन के अंतर्गत, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ ने सेतुबंध आसन के प्रदर्शन के लिए किस वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करा लिया है? इसका सही उत्तर है option A, golden book of world record में अपना नाम दर्ज करा लिया है। छत्तीसगढ़ ने सेतुबंध आसन के प्रदर्शन के लिए golden book of world record में अपना नाम सुनहरे अक्षरों में दर्ज करा लिया है। राजधानी Raipur में स्थित स्वर्गीय बलवीर जुनेजा इंडोर स्टेडियम में प्रदेश भर से आए 2000 से अधिक योगाभ्यासियों ने तिरंगे रंग का प्रतिरूप बनाते हुए एक साथ वर्ल्ड रिकॉर्ड के लिए सेतुबंध आसन का सामूहिक प्रदर्शन किया है। Golden book of world record के Asia head doctor Manish Bishnoi ने रिकॉर्ड बनाने की घोषणा करते हुए छत्तीसगढ़ योग आयोग को प्रोविजनल सर्टिफिकेट प्रदान किया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में छत्तीसगढ़ में 3 दिवसीय विश्व संगीति कहाँ किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, सिरपुर में आयोजित किया गया है। 3 दिवसीय विश्व संगीति कार्यक्रम का आयोजन छत्तीसगढ़ के सिरपुर में किया गया है, जिसका शुभारंभ 7 सितंबर 2023 को किया गया है।
अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ योग आयोग देश के कौन से क्रम का योग आयोग है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, पहले क्रम का योग आयोग है। छत्तीसगढ़ योग आयोग का मूल उद्देश्य राज्य के प्रत्येक नागरिक को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करना है, नागरिकों को स्वस्थ जीवन शैली और निरोग जीवन जीने के लिए योग से परिचित कराना है। छत्तीसगढ़ योग आयोग देश का प्रथम योग आयोग है जो अपने गठन के पश्चात लगातार लोगों को स्वास्थ्य के प्रति जागरूक कर रहा है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में आगामी खरीफ विपणन वर्ष 2023-24 में कितने क्विंटल प्रति एकड़ मान से धान खरीदी का निर्णय लिया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, 20 क्विंटल प्रति एकड़ की मान से धान खरीदी का निर्णय लिया गया है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल के घोषणा के अनुरूप छत्तीसगढ़ में पंजीकृत किसानों से आगामी विपणन वर्ष 2023-24 में 20 क्विंटल प्रति एकड़ के मान से धान खरीदी का निर्णय लिया गया है, जो कि विगत कई वर्षों से खरीफ विपणन वर्ष 2014-15 तक 15 क्विंटल प्रति एकड़ निर्धारित थी। इस वर्ष 1 नवंबर 2023 से धान खरीदी बैंक लिंकिंग व्यवस्था के तहत शुरू होगी और 31 जनवरी 2024 तक चलेगा। इसी तरह मक्का खरीदी भी 1 नवंबर 2023 से शुरू होकर 28 फरवरी 2024 तक चलेगी। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, वर्ष 2023-24 से 20 क्विंटल प्रति एकड़ की मान से धान खरीदी करने का निर्णय लिया गया है और धान खरीदी जो है ना वो 1 नवंबर 2023 से 31 जनवरी 2023 तक चलेगा और मक्का की खरीदी 1 नवंबर 2023 से 28 फरवरी 2024 तक चलेगी। गौरतलब है कि राज्य सरकार द्वारा इस वर्ष किसानों से 125 लाख मीट्रिक टन धान खरीदने का अनुमानित लक्ष्य रखा गया है। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा जो भी अपडेट दिए गए हैं उसमें 9 सितंबर को 125 लाख मीट्रिक टन धान खरीदने का अनुमानित लक्ष्य रखा गया, ये बताया गया है। और वहीं 7 सितंबर को यह बताया गया था कि 125 से 130 लाख मीट्रिक टन धान खरीदने का लक्ष्य रखा गया है। ठीक है, तो लेकिन आपको अगर एग्जाम में पूछे तो आप 125 लाख मीट्रिक टन ही लेना, क्योंकि अधिकांश जितने भी न्यूज छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा पब्लिश होते हैं उसमें 125 लाख मीट्रिक टन ही बताया गया है। इसी तरह सामान्य धान के लिए निर्धारित समर्थन मूल्य दो हजार एक सौ तिरासी रुपए प्रति क्विंटल और ग्रेड ए धान के लिए दो हजार दो सौ तीन रुपए प्रति क्विंटल के मान से धान खरीदी की जाएगी। और इसी तरह मक्का प्रति क्विंटल दो हजार नब्बे रुपए के भाव से खरीदी जाएगी। छत्तीसगढ़ प्रदेश में आगामी खरीफ वर्ष 2023-24 में बायोमेट्रिक आधारित धान खरीदी व्यवस्था लागू किए जाने का निर्णय लिया गया है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में सबसे अधिक सोलर हाई मास्क लाइट लगाने वाला जिला कौन बना है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, कबीरधाम बना है।
प्रदेश के वन तथा जलवायु परिवर्तन मंत्री व कवर्धा विधायक श्री मोहम्मद अकबर ने कवर्धा के ऊर्जा पार्क में जिले की नगरपालिका, नगर पंचायत व ग्रामीण अंचलों में 1200 वाट्स 9 मीटर क्षमता के 215 नग सोलर हाई मास्क लाइट स्थापना कार्य का भूमि पूजन किया है। इस सोलर हाई मास्क लाइट की लागत 10 करोड़ 36 लाख पैंतीस हजार रुपए है, जो गांव के चौक चौराहों पर लगाई जाएगी। कैबिनेट मंत्री मोहम्मद अकबर ने इस अवसर पर कहा है कि कबीरधाम जिला सबसे ज्यादा सौर हाई मास्क लाइट लगाने वाला जिला बन गया है। सोलर योजना के तहत किसानों को सोलर पंप का लाभ भी दिया जा रहा है। अगला प्रश्न है, कोसा उत्पादन के मामले में कौन सा राज्य देश में सबसे आगे है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी छत्तीसगढ पूरे देश में कोसा उत्पादन में सबसे आगे है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल Raipur स्थित बलबीर सिंह जुनेजा स्टेडियम में छत्तीसगढ बुनकर शिल्पी संघ द्वारा आयोजित राज्य स्तरीय बुनकर सम्मेलन में शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने बुनकरों के हित में आगामी शैक्षणिक सत्र 2024-25 में स्कूलों में गणवेश आपूर्ति के लिए छत्तीसगढ राज्य हथकरघा संघ को प्रदान करने की घोषणा भी की है। और साथ ही साथ यह भी बताया है कि कोसा उत्पादन के मामले में आज भी छत्तीसगढ देश में सबसे आगे है। अगला प्रश्न है, उप मुख्यमंत्री श्री टी एस सिंहदेव ने रामगढ़ में भगवान श्री राम की कितने फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? इसका सही उत्तर ऑप्शन सी 25 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है। छत्तीसगढ शासन की महत्वाकांक्षी राम वन गमन पर्यटन परिपथ में शामिल सरगुजा का रामगढ़ अब भगवान श्री राम को समर्पित हुआ है। उप मुख्यमंत्री श्री टी एस सिंहदेव ने सरगुजा के रामगढ़ में भगवान श्री राम की 25 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है। दोस्तों आज के लिए आपका प्रश्न है, अमृत भारत स्टेशन योजना में छत्तीसगढ के कितने स्टेशनों को शामिल किया गया है? चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। इसका सही उत्तर आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों उत्तर गलत हो या सही, आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट जरूर करें। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, आशा करता हूं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you very much.